सो hello friends, मैं हूं आशीष, आप देख रहे हैं amazing ashish YouTube channel. तो सबसे पहले आपको 2021 नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। I wish you a very happy new year. तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक 18650 लिथियम आयन की बैटरी से, जो कि ये जो बैटरी है 3.7 वोल्ट की होती है। इसकी मदद से एक 12 वोल्ट की बैटरी, ये जो बैटरी है वो काफ़ी ही पावरफुल होगा। मैंने एक वीडियो में पुराने मोबाइल के बैटरी से एक 12 वोल्ट की बैटरी बनाई थी, वो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया था। उसमें मैंने बैटरीज का सीरीज और पैरेलल कनेक्शन काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया था पूरा diagram की मदद से। आप चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो में कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं अब।
तो यहाँ पर ये जो बैटरी बनाऊंगा उसका जो आकार होगा वो होगा सिलेंड्रिकल। अब ये सिलेंड्रिकल क्यों होगा, क्योंकि इसकी बॉडी बनाने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ एक पीवीसी पाइप, और इसी पीवीसी पाइप को गैस पर पिघलाकर उसकी सीट बनाई और सीट से ये दो गोल मैंने काट लिया है पहले से ही, आप देख सकते हैं, क्योंकि जो ऊपर नीचे दोनों इसका मुंह है उसको बंद कर सकते। अब इसके बाद मैं ले रहा हूँ अठारह छः सौ पचास की तीन बैटरी। ये जो एक बैटरी है वो 3.7 वोल्ट की है और इसी से हम 12 वोल्ट की बैटरी बनाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो बैटरी है वो हर जगह बहुत ही आसानी से मिल जाती है और इसको मैं सीरीज़ में कनेक्ट कर रहा हूँ। आप जो यहाँ पर देख रहे हैं कि तीनों को मैंने अभी सीरीज़ में कनेक्ट कर दिया। ये जो तीनों है इस टाइम सीरीज़ में कनेक्ट है। आपको मैं voltage चेक कराता हूँ कि सीरीज़ में कनेक्ट होने के बाद इसका voltage क्या हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो सीरीज़ में कनेक्ट हुआ है यहाँ पर 11.8 यानी कि 12 वोल्ट के लगभग ये अब देने लगा। तो आपको सीरीज़ में इसी तरह कनेक्ट करना है, लेकिन इस आकार में नहीं, हम आगे पीछे करके इसको सीरीज़ में कनेक्ट करेंगे। तो अब यहाँ पर आप जो तीन बैटरी देख रहे हैं, इन तीनों बैटरी को मैं एक साथ करूँगा। आप किसी भी चीज़ से इन तीनों को एक साथ कर सकते हैं, या तो आप इसे चिपका सकते हैं या फिर किसी टेप की मदद से इन तीनों को एक साथ कर सकते हैं, या फिर आप इसे बांध सकते हैं। तो मैं यहाँ पर टेप की मदद से एक साथ कर रहा हूँ, लेकिन आपको कैसे करना है कि दो पॉजिटिव जो है एक तरफ रहे और दो नेगेटिव जो है एक तरफ रहे, जैसा कि मैंने यहाँ पर कर दिया है, दो पॉजिटिव एक तरफ और दो नेगेटिव एक तरफ। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए जो दो प्लेन वाला हिस्सा है वो है नेगेटिव और दो जो अलग तरह के दिखाई दे रहे हैं वो है पॉजिटिव। तो यहाँ पर दो पॉजिटिव एक तरफ है और दो नेगेटिव एक तरफ है। अब इनको मैं कनेक्ट करने के लिए इस वायर का यूज़ कर रहा हूँ। ये जो वायर है, आपको कोई भी मोटे तार में से उसका एक रेशा निकाल लीजिए, मतलब एक वायर निकाल लीजिए। मैं यहाँ पर उसी का यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, एक पॉजिटिव को दूसरे के नेगेटिव से मैं कनेक्ट करूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सोल्डरिंग है वो तो पहली बार अगर आप सोल्डरिंग करेंगे इस पर बैटरी पे तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, लेकिन आपको फ्लक्स लगाकर अच्छे से सोल्डर यहाँ पे कर देना है। तो यहाँ पर एक पॉजिटिव को दूसरे के नेगेटिव से कनेक्ट करूँगा। ये देखिए ये कनेक्ट हो गया। जो एक्स्ट्रा वायर है उसको काट दीजिए ताकि शॉर्ट सर्किट का कोई खतरा ना हो।
अब उस तरफ जिस बैटरी पर हमने नेगेटिव वायर कनेक्ट किया था उसी का पॉजिटिव इस तरफ लेंगे और उस पर सोल्ड करेंगे और तीसरी वाली जो बैटरी है उसके negative terminal पे हम यहाँ पर इसको कनेक्ट करेंगे। तीसरी वाली जो बैटरी है अभी उस पर कोई वायर नहीं कनेक्ट हो रहा है, ये फर्स्ट वायर जो कनेक्ट हो रहा है जो कि नेगेटिव वाला जो है कनेक्ट होगा। आपको कनेक्शन जो है एकदम एक्यूरेट इसी तरह करना है, आपको इसमें कोई चेंजिंग नहीं करनी है। तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा वायर बचेगा उसको हम काट देंगे। अब देखिए यहाँ पर एक तरफ negative terminal बचा और एक तरफ जो है positive terminal बचा, वहीं से हम दो वायर लेंगे। यहाँ पर मैं एक छोटा सा ब्लैक वायर यूज कर रहा हूँ जो कि नेगेटिव के लिए होगा। जो हमारा नेगेटिव जो टर्मिनल बचा था वो कनेक्ट नहीं हुआ था कहीं, उसका जो है नेगेटिव ले लेंगे। और यह इधर देखिए एक बैटरी का positive terminal बचा है, तो यहाँ पर भी हम एक जो हमारे पास का रेड वायर है उसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। अब जो हमारा ये जो वायर है, सारे वायर हमने कनेक्ट कर लिए। ये जो बैटरी है वो series में कनेक्ट हो चुकी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो बैटरी है वो series में कनेक्ट हो चुकी है। अब जो इसका आउटपुट voltage होगा वो 12 वोल्ट का होगा। तो यहाँ पर इसको मैं जो पाइप है उसमें डाल देता हूँ और यहाँ पर मैं ग्लू की हेल्प से जो उसका नीचे का सरफेस है उसको चिपकाऊंगा। तो यहाँ पर मैं ग्लू लगा देता हूँ और ग्लू लगाने के बाद जो हमारी बैटरी होगी उसको मैं इस पर चिपका दूंगा ताकि जो बैटरी है उस पर स्थिर रहे। और ये चिपक गया, ग्लू काफ़ी जल्दी चिपक जाता है। और यहाँ पर इसके बाद जो उसके ऊपर वाला हिस्सा है उस पर मैं दो छेद करूँगा। अब दो छेद करूँगा, हमें उसके बाद चाहिए दो स्क्रू, और दो स्क्रू का मैं इस पर कस लूँगा। चलिए इन दोनों स्क्रू पर इस पर अच्छे से कस लेते हैं। तो जो स्क्रू है उसे हमें पूरा नहीं कसना है, उसे हमें आधा ही कसना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कस लिया है। अब इस पे हम सोल्ड करेंगे, जो दोनों वायर हमारे पास बचे हुए हैं उसको हम इस पे सोल्ड करेंगे। तो जो स्क्रू है उस पर सोल्ड करने में थोड़ी सी आपको कठिनाई हो सकती है, लेकिन जब आप फ्लक्स लगाएंगे और अच्छे से सोल्डरिंग करेंगे तो इस पर भी सोल्ड हो जाता है। तो मैं एक एक करके यहाँ पर जो ब्लैक वायर है उसको सोल्ड करूँगा और फिर जो एक रेड वायर है हमारे पास उसको सोल्ड कर लेता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सोल्डरिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर ये जो बैटरी है वो थोड़ा-थोड़ा गैप जो है वो बचा हुआ है, तो उसमें मैं कागज़ डाल देता हूँ कि वो थोड़ा सा भी हिले ना। अगर हिलेगा तो फिर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, हो सकता है कि इधर उधर होकर जो हमारा सोल्डरिंग है वो भी खुल जाए और वायर भी डिस्कनेक्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो आपको कागज़ है या फिर आप यहाँ पर कोई चीज़ भर सकते हैं ताकि जो गैप है वो फिल हो जाए और ये जो बैटरी है वो हिले ना। अब इसके बाद ये जो ऊपर वाला सरफेस है हमारा उसको चिपकाएंगे। तो ऊपर वाला सरफेस और नीचे वाला सरफेस भी चिपकाना है हमें।
तो इसे चिपकाने से पहले जो बैटरी के टर्मिनल है वो खुले हुए थे, तो उस पर मैंने कागज़ रख दिया ताकि जो स्क्रू लगे हुए हैं उसके संपर्क में ना आए और यहाँ पर शॉर्ट सर्किट ना हो। इसके बाद हम इसे चिपकाएंगे। तो इसे चिपकाने के लिए मैं यहाँ पर इंस्टेंट ग्लू का यूज़ कर रहा हूँ। आपको इसे चिपकाने के लिए इंस्टेंट ग्लू ही यूज़ करना होगा और इंस्टेंट ग्लू जो है वो प्लास्टिक पर बहुत ही अच्छा काम करता है। यहाँ पर आपको फेविकॉल या फिर जो ग्लू गन होता है उसका ग्लू जो होता है वो काम नहीं करेगा, वो काफ़ी जल्दी छूट जाता है। तो चलिए इसके ऊपर और नीचे के जो दोनों सरफेस हैं उसको मैं यहाँ पर इंस्टेंट ग्लू की सहायता से चिपका लेता हूँ। ये जो इंस्टेंट ग्लू होते हैं वो सूखने में टाइम नहीं लेते हैं और ये तुरंत ही चिपका देते हैं। तो ये जो हमारी बैटरी है वो अब तैयार हो चुकी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो 12 वोल्ट की बैटरी है हमारी तैयार हो चुकी है। चलिए मैं आपको इसका voltage अब चेक कराता हूँ ऊपर से कि ये कितना voltage दे रहा है। तो आप देखिए मल्टीमीटर में देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीमीटर में कि ये 11.8 यानी कि 12 वोल्ट ये दे रहा है। अभी चार्ज करेंगे तो ये लगभग 12 वोल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कौन सा इसका टर्मिनल प्लस है और कौन सा माइनस है। आप यहाँ पर मार्कर की सहायता से लिख सकते हैं या फिर लिख ही दीजिए, क्योंकि आप अगर कुछ यूज़ करने जाते हैं तो वहाँ पे आपको तुरंत ही पता चल जाएगा कि कौन नेगेटिव है और कौन पॉजिटिव है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। तो ये कंप्लीट हो गया, आप देख सकते हैं। चलिए मैं आपको इसकी टेस्टिंग दिखाता हूँ। एक 12 वोल्ट की स्ट्रिप है, ये देखिए ये 12 वोल्ट पर ही चलती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं 12 वोल्ट, तो ये 12 वोल्ट पर ही चलती है। ये मैं आपको चला कर दिखाता हूँ पहले कि ये कितना अच्छा काम करता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो बैटरी है वो काफ़ी अच्छा काम करती है। तो मैंने यहाँ पर स्क्रू इसीलिए यूज़ किया है कि जो वायर है उसको फंसाने में दिक्कत ना हो। जो वायर है उसको रख कर आप स्क्रू कस दीजिए और जो वायर है वो अच्छे से फिक्स हो जाएंगे। और यहाँ पर चलिए मैं आपको एक 12 वोल्ट का 775 मोटर है ये, ये आपको चला कर दिखाता हूँ। आपको इसकी भी पावर दिखाता हूँ कि ये कितना पावरफुल होगा। तो यहाँ पर आप इसका साउंड सुन सकते हैं, इसका जो साउंड है आप सुन सकते हैं आप, और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी ज़्यादा आरपीएम से घूम रहा है। तो यहाँ पर चलिए मैं आपको फिर से चेक कराता हूँ और अब की बार एक टेप लगा दिया है ताकि पता चले कि ये घूम रहा है। तो यहाँ पर जो मोटर है उसके साउंड से ही आप फील कर सकते हैं कि जो बैटरी है वो कितना ज़्यादा पावरफुल होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो मोटर है इस पर काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। तो आप इस बैटरी से 12 वोल्ट से चलने वाला कोई भी इक्विपमेंट आप इसे बहुत ही आसानी से चला सकते हैं। ये जो बैटरी है काफ़ी लंबे समय तक चलेगी और ये rechargeable भी है।
तो ये जो बैटरी हमने बनाई ये काफ़ी अच्छे से चार्ज होता है। इसका जो चार्जर मैं आपको आगे के वीडियोस में बनाकर दिखाऊंगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक ऐसे ही नए और amazing video में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। बाय।